दोस्तों नमस्कार, फिर से आपका स्वागत है एक नए वीडियो में। और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पशु परिचर का भाग ब, पशुपालन का सोलवा टॉपिक, जिसमें वर्मी कंपोस्ट, कंपोस्ट, विभिन्न प्रकार की खादें आ गई, अवशिष्ट पदार्थों का निवारण, चमड़े एंड हड्डियों का उपयोग इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे चैनल पर। और अभी अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वर्मी कंपोस्ट पहला प्रश्न ऊपरी ऊपरी देख लेते हैं। पहले वर्मी कंपोस्ट में मुख्यतः तीन प्रकार के केंचुए पाए जाते हैं, अर्थात मुख्यतः वर्मी कंपोस्ट में मुख्यतः तीन प्रकार के केंचुए पाए जाते हैं और केंचुए अधिक लाभकारी होते हैं कृषि के लिए। केंचुए जो है तीन प्रकार, एक तो एपिजिक केंचुए है, एक इंडोजिक केंचुए है, इंडोजिक एक डायोजिन है। खाद, अब गोबरी खाद, कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, अवशिष्ट पदार्थों का निवारण, चमड़े एंड हड्डियों का उपयोग। वर्मी कंपोस्ट का उपयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है। किस रूप में किया जाता है ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि क्वेश्चन किसी भी तरह का बना सकते हैं एग्जामिनर। तो वर्मी कंपोस्ट का उपयोग किस रूप में किया जाता है? जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है, क्योंकि यह से भरपूर होता है, अर्थात किससे भरपूर होता है? इसमें कैल्शियम होता है, नाइट्रोजन होता है डेढ़ से ढाई प्रतिशत, फास्फोरस होता है एक पॉइंट छः से एक पॉइंट आठ प्रतिशत। इस प्रकार इसमें उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर। पोटास भी होता है इसमें एक से एक पॉइंट पाँच प्रतिशत। चलते हैं दो नंबर। दो नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन कंपोस्ट के संदर्भ में सत्य नहीं है? कंपोस्ट के संदर्भ में सही नहीं है। तो चार नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। गड्ढों में अवशिष्ट पदार्थ की निम्नीकरण प्रक्रिया को केंचुआ या केंचुए धीमा कर देते हैं, तो ये धीमा वाली बात ये गलत है। <clears throat> चार नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। तीन नंबर, वर्मी कंपोस्ट का उपयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है क्योंकि यह समृद्ध है, अर्थात फास्फोरस होता है, नाइट्रोजन होता है, कैल्शियम होता है, उपरोक्त सभी होता है। तो इसमें चार नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। <clears throat> वर्मी कंपोस्टिंग क्या है? वर्मी कंपोस्टिंग क्या है? तो केंचुए का उपयोग करके खाद बनाना वर्मी कंपोस्टिंग कहलाता है। अर्थात केंचुओं का प्रयोग करके जो खाद बनाई जाती है वो वर्मी कंपोस्ट कहलाती है। ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है, आ सकता है नॉर्मल कि केंचुओं द्वारा तैयार की गई खाद क्या कहलाती है? वर्मी कंपोस्ट। पाँच number, very very important question, निम्न में से किस जंतु को भूमि का कृषक कहते हैं? भूमि का कृषक किसे कहा जाता है? केंचुआ को कहते हैं, और केंचुआ को किसान मित्र भी कहते हैं। देखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निम्न में से किस जंतु को भूमि का कृषक कहा जाता है? तो केंचुआ को, और केंचुआ को ही किसान मित्र भी कहा जाता है। वर्मी कंपोस्टिंग में केंचुआ की क्या भूमिका है? कार्बनिक पदार्थ को तोड़ने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, अर्थात तीन नंबर ऑप्शन इसमें राइट होगा। चलते हैं सात नंबर, बोना चाइना क्रॉकरी बनी होती है। बोना चाइना क्रॉकरी जो बनी होती है वो चीनी मिट्टी की होती है, हड्डियों की राख की होती है, चाइना स्टोन की होती है। उपरोक्त सभी इसमें राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर। किस श्रेणी के केंचुए ऊपरी सतह पर रहते हैं? ऊपरी सतह पर जो रहते हैं वो केंचुए कौन से हैं? तो एपीजिक जो केंचुए होते हैं, एपीजिक या एपीजेक केंचुए वो एक मीटर तक ही रहते हैं, जबकि तीन मीटर से अधिक गहराई में रहते हैं एंडोजेइक या एंडोजिक। और एक डायोजिक होते हैं जो एक से तीन मीटर के बीच की दूरी पर रहते हैं, अर्थात गहराई पर रहते हैं, एक से तीन मीटर तक की गहराई पर रहते हैं। और एक मीटर तक की गहराई पर एपीजिक रहते हैं जो सबसे ऊपर रहते हैं, मध्य में रहते हैं डायोजिक, और तीन मीटर से अधिक गहराई में रहते हैं एंडोजिक। एंडोजिक या एंडोजेइक दोनों एक ही बात है, तो तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। कंपोस्ट कहते हैं, कंपोस्ट किससे कहते हैं? कार्बनिक पदार्थ को कहते हैं। पूर्ण सड़ा, पूर्ण सड़ा हुआ कार्बनिक पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ है लेकिन पूर्ण सड़ा हुआ कार्बनिक पदार्थ, एक नंबर इसमें ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलते हैं आगे, एक और प्रश्न बीच में देख लेते हैं। कंपोस्ट, कंपोस्ट साठ दिन में बनकर तैयार हो जाता है। वर्मी कंपोस्ट कितने दिन में तैयार हो जाता है? वर्मी कंपोस्ट साठ दिन में। ये भी आ सकता है क्वेश्चन कि वर्मी कंपोस्ट खाद बनने में कितना समय लगता है, तो साठ दिन या दो माह का समय लगता है। दो माह भी आ सकता है, साठ दिन की जगह दो माह तो भी राइट है। तो वर्मी कंपोस्ट साठ दिन में बनकर तैयार हो जाती है। चलते हैं आगे दस नंबर, ऊँट की हड्डी का उपयोग होता है। ऊँट की हड्डी का प्रयोग किस किस में होता है? तो ऊँट की हड्डी का प्रयोग चाकू का हैंड बनाने में होता है, मूर्तियाँ बनाने में होता है। इस प्रकार एक और दो दोनों राइट हो जाएंगे। तीन नंबर, मूर्तियाँ बनाने में किस पशु की हड्डियों को काम में लिया जाता है? तो ऊँट की हड्डियों को काम में लिया जाता है। चार नंबर ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। बारह नंबर, वर्मी कंपोस्टिंग के लिए केंचुए को चुनने का प्रमुख कारण नहीं है। प्रमुख कारण नहीं है क्या नहीं? पाचन दर इसमें है, अनुकूल अनुकूलन क्षमता होती है, कम ऊष्मायन काल या कम ऊष्मायन समय भी होता है, लेकिन कम विकास दर ये नहीं होता।
तो नहीं पूछ रहा है, तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब केंचुआ की कौन सी प्रजाति वर्मी कंपोस्टिंग के लिए उपयुक्त नहीं है? कौन सी नहीं है? प्लाज्मोडियम नहीं है, चार नंबर ऑप्शन इसमें नहीं है। चौदह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी विधि खाद बनाने के दौरान केंचुए का उपयोग करती है? केंचुए का उपयोग जो करती है किसमें किया जाता है? वर्मी कंपोस्टिंग में। रेड मार्स वर्म प्रकार के केंचुए कौन रेड मार्स वर्म प्रकार के केंचुए कितने कोकून प्रति वर्ष बनाते हैं? प्रति वर्ष कितने कोकून बनाते हैं? तो छियानवे से दो सौ सात तक, छियानवे से दो सौ सात। चलते हैं आगे सोलह नंबर, लाल रंग का केंचुआ। लाल रंग का केंचुआ जो मिट्टी के बजाय खाद व खाद या कूड़े में रहना पसंद करता है, जो लाल रंग का होता है वो आइसीनिया फोटिडा कहलाता है। चार नंबर ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। <clears throat> दवाइयों एवं सिरप में प्रयोग होने वाले जिलेटिन का स्रोत है। जिलेटिन का जो स्रोत है दवाइयों और सिरप में प्रयोग होता है। पशु का चमड़ा और पशु की हड्डियां दोनों इसमें राइट आंसर हो जाएंगे। चलते हैं अठारह नंबर, हड्डियों के चूरे का प्रयोग करते हैं। हड्डियों का जो चूरा होता है, चूरे का प्रयोग किस किस में करते हैं? तो चीनी को सफ़ेद बनाने में हड्डियों के चूरे का प्रयोग किया जाता है। तीन नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा, चीनी को सफ़ेद बनाने में। उन्नीस नंबर, निम्न में किसका चमड़ा विश्व में सबसे महंगा है? विश्व में सबसे महंगा चमड़ा किसका है? तो मगरमच्छ का चमड़ा। दो नंबर ऑप्शन राइट। चलते हैं बीस नंबर, बोन चाइना क्रॉकरी निर्माण हेतु पशु हड्डियां किस तापक्रम पर राख में परिवर्तित होती है? एक हजार डिग्री सेल्सियस। क्रिकेट बॉल उद्योग किस पशु के चमड़े पर आधारित है? तो क्रिकेट बॉल उद्योग जो है ये गाय के चमड़े पर आश्रित है या आधारित है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्रिकेट बॉल उद्योग किससे संबंधित है या किस पशु के चमड़े पर आश्रित है या आधारित है? तो गाय। एक नंबर हो जाएगा इक्कीस में। बाईस नंबर, केंचुए की केंचुए की आइसीनिया फोटिजा एवं यूट्रिल्स यूट्रिल्स यूजेनी प्रजातियां किस श्रेणी में पाई जाती है? तो एपिजिक श्रेणी में पाई जाती है। एपिजिक या एपेजेइक दोनों एक ही मतलब। तो इसमें दो नंबर हो जाएगा एपिजिक। वर्मी कंपोस्टिंग खाद बनाने में मांस शामिल है। वर्मी कंपोस्टिंग में केंचुआ का मांस शामिल है।
चौबीस नंबर, वर्मी कंपोस्टिंग एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, कीड़ों को नष्ट करने की एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। तीन नंबर राइट राइट हो जाएगा। वर्मी कंपोस्टिंग के लिए आवश्यक अधिकतम तापमान होना चाहिए, अधिकतम तापमान जो होना चाहिए वो 30 से 35 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए और 30 प्रतिशत इसमें नमी होनी चाहिए। अधिकतम तापमान 25 से 30 डिग्री सेल्सियस तक होता है, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग एक नंबर इसमें राइट हो जाएगा, 30 से 35 डिग्री सेल्सियस। 26 नंबर, खाद बनाने के लिए सबसे अच्छा कीड़ा कौन सा हो सकता है? खाद बनाने के लिए सबसे अच्छा कीड़ा लाल विगलर्स हो सकता है, लाल विगलर्स। हरी खाद के लिए प्रयोग में लेते हैं या हरी खाद के लिए प्रयोग करते हैं, किस किस का प्रयोग करते हैं हरी खाद में? तो ढेंचा का प्रयोग सर्वोत्तम है, यानी अच्छा है, सबसे अच्छा ढेंचा है जो ढेंचे से हरी खाद बनाई जाती है। इसके अलावा ग्वार, मूंग, उड़द, सनई, लोबिया, इनसे भी हरी खाद बनाई जाती है, लेकिन हरी खाद के रूप में सनई और ढेंचा का अधिक प्रयोग किया जाता है। अट्ठाईस नंबर, खाद शब्द की उत्पत्ति कौन सी भाषा से हुई है? खाद शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा से हुई है और संस्कृत के खाद्य शब्द से बनी है, जिसका अर्थ है भोजन। आगे, गोबर की खाद बनाने की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? गोबर की खाद बनाने की सर्वोत्तम जो विधि है वो ट्रेंच विधि है, ट्रेंच विधि। चलते हैं नेक्स्ट, तीस नंबर, गोबर की खाद में पोषक तत्व उपस्थित होते हैं। गोबर की खाद में कौन कौन से पोषक तत्व उपस्थित होते हैं? तो नाइट्रोजन होता है पॉइंट पाँच प्रतिशत और पोटेशियम होता है पॉइंट पाँच प्रतिशत और फास्फोरस होता है पॉइंट पच्चीस प्रतिशत। अर्थात इसमें उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। केंचुए द्वारा निर्मित खाद को कहा जाता है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। केंचुओं द्वारा अर्थात केंचुए द्वारा निर्मित खाद खाद जो होती है उसको क्या कहा जाता है? वर्मी कंपोस्ट कहा जाता है। ये क्वेश्चन जरूर आएगा। आगे बत्तीस नंबर, हरी खाद बनाने के लिए कौन सी फसलों का प्रयोग किया जाता है? हरी खाद बनाने के लिए दलहनी फसलों का प्रयोग किया जाता है, जिनमें ढेंचे का अधिक प्रयोग किया जाता है, सनई ढेंचे का, सनई और ढेंचे का प्रयोग अधिक किया जाता है। तो दोस्तों ये थे वर्मी कंपोस्ट हरी खाद से संबंधित प्रश्न। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।